भारत किसी को छेड़ता नहीं, लेकिन अगर कोई भारत को छेड़े, तो भारत उसे छोड़ता भी नहीं पियम मोदी की इस हुंकार से ही आप अंदाजा लगा सकती है कि भारत अब किस कदर बदल चुका है हमारी जल सेना की शान, आइनेस अरहंत की हरकत से भी अंदाजा लगा सकते हैं कि क्यों नए भारत से अब दुश्मन डरता है भारत की पहली परमाणू पंडुब्बी आई एनेस अर्यहन अब दुश्मन के दाख खट्टे करने को तैयार है क्योंकि इसने अपनी पहली गश्ट पूरी कर एक इतहास भी रच दिया है और देश को दीपावली का तुहफा भी दिया है आप लोगों ने देश को इस दिवावली पर अर्यहन्त के सफल अभियान के रूप में एक ऐसा अनूठा अनूपम उपहार दिया है जो भारत के इतहास में बेमिसाल है अर्यहन्त पूरी तरह से भारत में ही विक्सित और निर्मिक पंडुब्वी है इसका संचालन भी भारत खुद ही कर रहा है ये एटमी हथियारों से लैस है और समुद्र के किसी भी कोने से हमला कर सकती है इसको ढून पाना दुश्मन के लिए बिल्कुल भी आसान नहीं है इसका वजन है छे हजार टन अरिहन्त का अर्थ है दुश्मन को नस्ट करना अरिहन्त की सफ़लता देश के लिए एक बहुत बड़ी एक वे मिशान उपलगती है देश की सुरक्षा के लिए एक बहुत बड़ा कदम है आई एनेस अरिहन्त को उन देशों को निशाने पर रख कर तैनाप किया जाएगा जो बात बात पर भारत को परमाडू हमले की धमकी देते हैं अरिहन्त की सफ़लता नुकलियर ब्लगमेल का माकूल और मूँ तोड़ जवाब आई एनेस अरिहन्त की काम्याभी के बाद भारत भी उन देशों में शुमार हो गया है जिनके पास परमाडू हमले की शमता वाली पंडुब्वियां है अमेरिका और रूस के बाद भारत ही ऐसा कारनामा करने वाला एक मात्र देश है